नमस्कार, न्यूज़ बाइस्कोप देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अलका सिंह। आज हम मौजूद हैं anshul ग्रुप में और हमारे साथ हैं anshul ग्रुप के चेयरमैन राहुल जी। राहुल जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद धन्यवाद, thank you.
घर खरीदना किसका सपना नहीं होता है, हर कोई चाहता है कि हमारा घर बेहतर हो। तो हम इसी विषय पर आज राहुल जी से बात करेंगे, क्योंकि राहुल जी का भी रियल एस्टेट का बिजनेस है। तो सर, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप जो नींव रखते हैं, क्योंकि हर किसी का ये सपना होता है कि उन्हें अच्छा घर मिले, तो आपके उसमें क्या कुछ मेहनत होती है?
आ, सबसे पहले बात कि सबका एक ड्रीम घर हो, सबका एक सपना होता है कि रोटी, कपड़ा और मकान। रोटी है खाने का सबसे इम्पोर्टेंट है, उसके बाद हम सर्वाइव कर नहीं पाएंगे। कपड़ा बहुत इंपॉर्टेंट होता है और मकान, मकान इतना इंपॉर्टेंट होता है कि देखिए सब सभी लोग अपना काम कर रहे हैं, कोई किराए का मकान पर रह रहे हैं, कोई अपना मकान रह रहे हैं, लेकिन क्या है कि मकान सबका एक सपना होता है कि जब मैं अपना घर बनाऊंगा तो अपना बेडरूम कैसा होगा, लिविंग एरिया कैसा होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जन, हर एक जनरेशन नया नया चेंज हो रहा है। तो हम लोग पहले क्या थे कि हमारे जो एंसेंट, मेरे जो पिताजी थे, पापा थे, तो नॉर्मल एक घर बनाते थे अपने ज़मीन के ऊपर। लेकिन नया जनरेशन जब आ रहा है तो उसमें ये पता चल रहा है कि वो लोग घर छोड़कर सिर्फ अपार्टमेंट में आ रहे हैं। अपार्टमेंट मीन्स कि आपको एक सोसाइटी मिल रहा है, सोसाइटी के अंदर आपको बहुत सारे एमिनिटीज़ मिल रहे हैं। तो लोगों का अपना रख रखाव जो भी है, अपना लिविंग स्टैंडर्ड चेंज हो रहा है। और इसी चेंज में हम लोग जैसे लोग एक एक कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं जो कि एक हाउसिंग सोसाइटी होता है, जिसके अंदर अपार्टमेंट्स होते हैं, बहुत सारे एमिनिटीज़ होते हैं, लोग रहते हैं वहाँ पर, तो उनके बच्चे लोग गार्डन में, पार्क में खेलते हैं। जब शाम को आते हैं तो वो लोग क्लब हाउस में जाकर स्विमिंग पूल हो गया, टेनिस, टेबल टेनिस हो गया, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि वो लोग उनको एंजॉय करते हैं। तो क्या होता है कि आज कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है, एक अपने घर से हटकर लोग अपार्टमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, एक सोसाइटी की तरफ बढ़ रहे हैं, एक हाउसिंग सोसाइटी की तरफ बढ़ रहे हैं। और हमारा जो काम है एक एक अच्छे हाउसिंग सोसाइटी बनाना, जहां पर एक अच्छे एवरेज प्राइस में आपको वो अपार्टमेंट मिल सके या फ्लैट मिल सके, जहां पर अपने आगे की जो फ्यूचर है, आपके बच्चे, आप खुद वहां पर अपने अपने जीवन को अच्छे से व्यतीत कर सकते हैं।
राहुल जी, आपने बताया कि हर किसी का ये सपना होता है कि अच्छा घर मिले, साथ ही साथ एक सामाजिक मतलब समाज मिले, वहाँ पे हर तरीके के लोगों से एक दूसरे को अवगत हो। लेकिन हम ये जानना चाहेंगे कि हर कोई अपना सेफ्टी भी देखता है अभी के टाइम में, तो भूकंप हो या फिर बाढ़ हो या जो भी आपदाएं आती है उसको लेकर कितना कंसर्न रहता है?
सी राइट now अभी हम लोग जो बिहार सरकार का जो नियम है, जो भी हाउसिंग का, जो भी अपार्टमेंट्स बनाने का, जो भी जो भी अगर अभी जो भी हम लोग अर्बन सोसाइटी का जो भी नया नियम है, उस नियम के हिसाब से मुझे वो पालन करना पड़ता है। क्योंकि मेरा जो प्रोजेक्ट है वो ऑलमोस्ट सात सौ आठ सौ फ्लैट का प्रोजेक्ट है, ऑलमोस्ट आठ से नौ टावर्स वहाँ पर हैं। तो जो टावर्स है वो ऑलरेडी हाई राइज बिल्डिंग्स है, जो फोर्टीन फ्लोर का है। तो आप समझ सकते हो जब आप एक सोसाइटी बनाते हो तो उसके नियम कानून भी बहुत ज़्यादा मुश्किलें भरी होती है। तो उसके पीछे बहुत सारे चीज़ें जो एन ओ सी लेने पड़ते हैं, कंप्लायंसेस उसको कंप्लीट करने पड़ते हैं। तो बिहार सरकार के जो कंप्लायंसेस है, जैसे भूकंप रोधी हो गया, जो भी पहले जो जितने भी अपार्टमेंट्स बनते थे उनका कोई भी नॉमेनक्लेचर नहीं था कि किस हिसाब से किस भी मायोपे से आपको बनाना हो। इसमें क्या है कि आपको बताया जाता है कि आपको जो अगर भूकंप आते हैं, जो तीव्रता होती है भूकंप की, वो छः हो या सात हो या आठ हो, आपको उस हिसाब से आपको आपका स्ट्रेंथ बनाना होता है। और हम लोग जो है कि इसको देखते हुए हम लोग उसको फॉलो करते हैं। जो भी स्ट्रक्चरल इंजीनियर है वो हम लोग को बताते हैं कि आपको इतना इस स्ट्रेंथ में लोहा देना है, स्टील देना है, तो उस तरीके से पूरी बिल्डिंग कंप्लीट होती है। दूसरी चीज़ हो गई कि जो भी बाढ़ हो गया या फिर जो भी आपदा आती है बीच में, जैसे अग्नि, जैसे किसी में अपार्टमेंट्स में आग लग जाते हैं, तो हम लोग के जितने भी पैरामीटर है चारों तरफ की, आपको जो भी अगर जो जो भी आ, आपकी जो फायर ब्रिगेड की गाड़ी आती है उसकी घूमने का से लेकर पूरा राउंड करने का, वो सब कुछ हर एक चीज़ हम लोग को उसको फॉलो करना पड़ता है। गाइडलाइंस होता है जो कि गवर्नमेंट का एक नॉर्म्स होता है, वो पालन करते हुए हम उसको बनाते हैं। तो जो लोग आज के न्यूली अपार्टमेंट्स में जो भी रह रहे हैं, तो ये सब चीज़ कंपलसरी है कि मुझे उसको फॉलो करना होता है। इससे क्या होता है कि कभी भी अगर घर में आपको आग लग जाती है, किसी भी अपार्टमेंट्स में आग लगती है, तो आप सेफली आप घर से बाहर निकल सकते हो, वहाँ पर गाड़ी बहुत आराम से पहुँच सकती है। भूकंप आता है तो आराम से आप अपने घर में रह सकते हो, क्योंकि भूकंप का अगर छः सात भी हो जाएगा तो बिल्डिंगें हिलेगी बट कोलैप्स नहीं होगा, क्योंकि हम लोग का वैसा कंप्लीट उसको डिजाइन किया गया है कि कोलैप्स नहीं होगा, बिल्डिंगें हिलेगी बट कोलैप्स नहीं होगा। और कभी भी अगर खुदा ना खास्ता बहुत बारिश हो गई तो जो ड्रेनेज सिस्टम बनाया गया है वो इतना अच्छा बनाया गया है सो that कि हम लोग के जितनी भी पानी या फिर जो भी हो उसको ड्रेनेज के थ्रू चले जाए, कि हम लोग की सोसाइटी इतना हाई पर होती है कि हम लोग को जो भी पानी होता है वो डायरेक्टली ड्रेनेज होते हुए निकल जाता है। तो ये सब तीन जो चार्ज जो आपने बताया कि सेफ्टी पर्पज ये अपार्टमेंट्स में मिलेंगे, न कि एक सिंपल घर पर मिलेगा। क्योंकि आज के दिन आपको भी पता है कि कोई भी जगह आप शहर में जा रहे हो तो देखोगे कि कहीं भी बिना किसी प्लान से अपना घर बना ले रहे हैं, कहीं भी अपने प्लॉटिंग वहाँ पर घर बनाते हैं और उसका कोई ड्रेनेज सिस्टम नहीं होता है। इसके कारण क्या होता है, जब बारिश होती है तो आपके घर के सामने बहुत सारे पानी जम जाती है, आपको आने जाने में दिक्कत होती है, आपकी गाड़ी जाने में प्रॉब्लम करती है। तो ये सब चीज़ से आपको छुटकारा पाना है तो एक अच्छे सोसाइटी में लीजिए जहाँ पर आप कम से कम सुकून भरी ज़िंदगी जी सकते हैं, आप रहते हैं वहाँ, आपके बच्चे वहाँ पर कम से कम ये गेटेड कम्युनिटी होता है जहाँ पर बाउंड्री पूरा कंप्लीट होता है, उसके अंदर आपके बच्चे सेफली हैं, खेल रहे हैं, आप कम से कम टेंशन फ्री हो कि आपके बच्चे कम से कम दस लोग सोसाइटी के बच्चे से मिल रहे हैं। तो एक अलग कॉन्सेप्ट हो रहा है। तो हम लोग बाकायदा सेफ्टी भी बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं।
राहुल जी, आपका जो सेगमेंट है वो बाकी और दूसरे लोगों से इतर कैसे?
मैम एक्चुअली देखिए, अपार्टमेंट्स तो अभी देख रहे हैं कि पूरे एक जो पटना में काफ़ी जगह पर एक अपार्टमेंट कॉन्सेप्ट आ चुका है, लेकिन बिल्कुल बिल्कुल हमारा प्रोजेक्ट किसी और प्रोजेक्ट से अलग क्यों है? बहुत इंपॉर्टेंट कंपटीशन का मार्केट है, आपको हर जगह आपको मिलेंगे रेट्स मिलेंगे, अच्छा खासा आपको कंपटीशन मिलेगा। अपार्टमेंट सब जगह लोग जाते हैं तो बहुत कंफ्यूज में होते हैं कि कहाँ लूँ, किधर लूँ। तो मेरा जो प्रोजेक्ट है, जस्ट आपको मैं बता दूं कि ये शिवाला चौक के पास दानापुर स्टेशन से जस्ट चार किलोमीटर आगे ये प्रोजेक्ट चल रहा है मेरा, जो ये पूरा कम कम्प्लीटली सात एकड़ में बन रहा है, जिसमें हर तरीके से अम्यूनिटीज है, club house, swimming pool, garden, park, मंदिर, हर एक चीज़ जो नए अम्यूनिटीज़ जो आपको नोएडा में आपने देखने को मिलता है, वो हर एक चीज़ है, वो बेसिक सब जगह पर होता है। चीज़ें अलग कैसे है दूसरे से, सबसे इंपॉर्टेंट ये रहता है। सबसे बड़ी लोकेशन की बात करूँ तो मेरा जो लोकेशन है, आप आप सोच के देखिए कि कहीं भी आप जाते हो तो आप अगर आप किसी रास्ते के थ्रू, जैसे गोला रोड हो गया, कहीं आपका आ, कोई और भी जो रास्ते से अगर आप एंट्री करते हो तो आप अगर किसी ब्रांच रोड के अंदर जाकर सोसाइटी में रहते हो तो फ्यूचर देख लो कि आगे जाके कितनी गाड़ी आने वाली है, कितना कंजस्टेड होने वाला है। बट ऑन हाईवे आप रहते हो कहीं भी तो उसकी अलग चीज़ होती है, क्योंकि हाईवे पर हमेशा जाम नहीं होता है, आप कनेक्टिविटी ऐसी होती है कि कभी भी आप शहर से निकलोगे तो हाईवे के थ्रू आपके घर में पहुंच जाओगे। मेरा जो प्रोजेक्ट है वो शिवालय पास ऐसा है कि गंगा मरीन ड्राइव से कनेक्टिविटी होते हुए सीधे आप दानापुर स्टेशन पर होगे और वहाँ पर एलिवेटेड रोड अभी नया अंडर कंस्ट्रक्शन जो चल रहा है पिछले तीन से चार साल में ये पूरा बिहटा तक जाएगा। तो आप समझ सकते हो कि आप पूरे पटना को बाहर बाहर घूम कर आप डायरेक्टली मेरे साइट पर within fifteen to twenty minutes के अंदर आप बिना किसी भी ट्रैफिक के आप मेरे साइट पर पहुंच सकते हो। तो सबसे बड़ा आज के दिन में अगर प्रोजेक्ट मेरा है वो बिना किसी हर्डल के आप मेरे प्रोजेक्ट पर अपने ऑफिस से निकलते हो तो टेंशन फ्री मेरे प्रोजेक्ट पर बिना किसी ट्रैफिक के पहुंच जाओगे। अगर आप मेरे साइट पर जाते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक तो सोसाइटी मिल रही है आपको, कि आप जाते हो तो अपना घर में सामान रखते हो, बैग रखते हो, बाहर निकलते हो तो आपको सोसाइटी में बच्चे लोग हैं या फिर बूढ़े लोग या बच्चे जो भी यंगस्ट लोग हैं उनके साथ मिलकर आप इंजॉय करते हो। सबसे उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि हमारा प्रोजेक्ट में दो ऐसी चीज़ें जो कि पटना में कोई नहीं बना रहा है, मोस्टली बहुत कम ही है। एक तो जितने भी ग्राउंड फ्लोर पर सबके जो फ्लैट्स हैं वो सब लोग गार्डन के साथ अटैच है, मतलब कि जो भी फ्लैट्स जो ग्राउंड फ्लोर पर ले रहे हैं उनके साथ एक गार्डन हम लोग फ्री में दे रहे हैं, फ्री मंथ्स अटैच दे रहे हैं, जहां पर आप अपने बच्चे को कम से कम एक गार्डन का लुक दे सकते हो, आपके पेट वहाँ रह सकते हैं, आप वहाँ बैठ कर अपना छोटा मोटा गेट टुगेदर कर सकते हैं। तो ये हर एक फ्लैट के साथ मेरा क्लब बनाया मैं बनाया हुआ है कि आप अपार्टमेंट्स में भी आप अपने गार्डन का फैसिलिटी ले सकते हो। और दूसरी चीज़ है, मेरे प्रोजेक्ट में एक हमने पेंट हाउस का भी कॉन्सेप्ट डाला है, जहाँ पर मुंबई स्टाइल में आप डबल हाइटेड के जो पेंट हाउस होते हैं, जहाँ पर आप ये फील करोगे कि अपने घर के अंदर एक बंगला के अंदर आप सबसे टॉप फ्लोर पर रह रहे हो। ये इंपॉर्टेंट होता है कि अपार्टमेंट्स लेते हैं, आपको एक एक दस फीट के दीवार पर आपको सबको लगता है कि आपको तीन फ्लैट है, बट वो जो पेंट हाउस मैं बना रहा हूँ ये पूरा समझिए कि दो फ्लोर का एक बंगला है जो कि टॉप ऑफ the building पर रखा हुआ है।
वहाँ की सबसे बड़ी खासियत होती है कि आप वहाँ पर जाते हो तो आपको फ्रेश एयर, आप फोर्टीन फ्लोर पर खड़े हो तो समझिए कि पूरा फ्रेश एयर आपको वहाँ मिलेगा। ए सी का बहुत कम यूज़ होता है। दूसरी बात, आपको जो व्यू मिलेगा वो बिल्कुल बेहतर मिलेगा, जहाँ पर आप बारिश का व्यू ले सकते हो। कभी आप आ, मतलब ठंडे के समय में आप वहाँ बालकनी में बैठ, गर्मी के दिनों में बालकनी में बैठ सकते हो। हम लोग का जो टेरेस है वो काफ़ी बड़ा है, ऑलमोस्ट पंद्रह बाई पंद्रह बाई सात या आठ फीट का बालकनी है, जहाँ पर आप अपने पूरा फैमिली के साथ बैठोगे, वहाँ एंजॉय करोगे। तो ये नया कॉन्सेप्ट जो दिल्ली और मुंबई में जो कॉन्सेप्ट है वो मैंने यहाँ पर आठ पेंट हाउस बना रखे हैं, यहाँ पर बना रहे हैं, जो कि एक नया कॉन्सेप्ट, एक नया लुक देने वाला है। तो ये प्रोजेक्ट जो है औरों से अलग ये करता है कि नया गार्डन के साथ और नया पेंट हाउस के साथ हम इसको लॉन्च कर रहे हैं। और कनेक्टिविटी के मामले में सबसे बेहतर है कि फ्यूचर में आप कहीं भी पटना, आप पटना सिटी से भी अगर मेरे प्रोजेक्ट तक जाते हो तो आधे घंटे के अंदर मरीन ड्राइव होते हुए डायरेक्टली आप दानापुर स्टेशन पहुंच जाओगे और वहां से डायरेक्टली आप एलिवेटेड रोड के थ्रू मेरे प्रोजेक्ट पर, वहीं प्रोजेक्ट मेरा वो जो लैंड हो रहा है वहाँ गिर जाता है और वहाँ पर अपने प्रोजेक्ट में जा सकते हो। तो ये कुछ फीचर्स हैं जहाँ anshul, और हाँ क्वालिटी में तो हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते। आप पूरे गांव में वहाँ भी चले जाओ, मेरा ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट कंप्लीट है, तो उस जगह पर हम लोग ऑलरेडी हम लोग ने जो लिफ्ट लगाया वो पूरा कम्प्लीटली ऑटोमेटिक है। जो सिंडलर का लिफ्ट है, जो आप पटना में जो मेन सिटी मॉल में आप लगा रहे हो, उस जगह पर मैं सिंडलर का लिफ्ट, ओटीएस का लिफ्ट प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आप सोच सकते हैं कि क्वालिटी में कंपनी बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, आपको बेस्ट क्वालिटी के साथ अच्छे घर मिलेंगे। और मैं मैं डेफिनेटली कहता हूँ जो प्रोजेक्ट हम लोग फ्यूचर में दो हज़ार सत्ताईस तक कंप्लीट करेंगे तो डेफिनेटली उनको सबसे बड़ी बात है कि उनको बहुत अच्छा घर, ड्रीम घर जो है कि anshul homes H two city में मिलेगा।
तो अगर आपको भी बेस्ट क्वालिटीज के साथ अच्छे घर की तलाश है तो जल्द से जल्द जुड़ जाएं anshul ग्रुप के साथ और रियल एस्टेट के तमाम सेगमेंट और देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहे न्यूज़ बाइस्कोप के साथ। नमस्कार।